हेलो एवरीवन, तो काफ़ी स्टूडेंट्स मुझसे बार बार पूछते हैं कि sir N T A U G C NET जो है क्या वो एक डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम है? तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कशन करेंगे कि हम जो NTA UGC NET J R F की हम स्पेशली यहाँ पर बात कर रहे हैं कि वो टफ है या नहीं है, राइट? Because हम बाकी दूसरे एग्ज़ाम्स के स्टूडेंट प्रिपेयर करते हैं, जैसे गेट एक एग्ज़ाम है, राइट? उसी तरीके से आईआईटी के लिए भी एग्ज़ाम कुछ हैं, आई आई टीज़ के एंट्री के लिए जो भी एग्ज़ाम्स होते हैं हम उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो let us start. तो सबसे पहले आ, इंडिया में जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं, हमने हर एक एग्ज़ाम को हमने डिफ़िकल्टी के लेवल पे हमने मेंशन किया है यहाँ पर। अब चेक कर सकते हैं इंडिया में सबसे डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम है वो है यूपीएससी, राइट? और यूपीएससी के बाद जो नेक्स्ट नंबर पे जो हमारे पास आता है that is IIT JEE. IIT JEE के अंदर हमारे पास आईआईटी मेंस भी होता है और एडवांस भी होता है। उसके बाद हमारे पास सीए का एग्ज़ाम है that is chartered accountants. Then we have NEET exam, और उसके बाद हम डिस्कस करेंगे एम्स और GATE, NDA, SCLAT, UGC NET and four, four more. But हमें स्पेसिफिकली हम सभी के अंदर ज़्यादा ध्यान रखेंगे नहीं, because हम जितने भी एग्ज़ाम है उसमें से हम टेक्निकली एग्ज़ाम्स की बात डिस्कस कर रहे हैं। जैसे कि आप चेक करोगे कि जो यूपीएससी है वो एक टेक्निकल एग्ज़ाम नहीं है, नीट जो है वो एक टेक्निकल एग्ज़ाम नहीं, इवन दो वहाँ वो एग्ज़ाम बहुत डिफ़िकल्ट है, लेकिन हम डिफ़िकल्ट कर रहे हैं स्पेसिफिकली हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर जो कि टेक्निकल एग्ज़ाम्स हैं, राइट? तो सबसे पहले हमारे पास आता है आईआईटी जेई, उसी तरीके से हमारे पास आता है GATE and then we have UGC NET. तो जो लास्ट एग्ज़ाम हमारे पास हुआ था, राइट, यानी कि एग्ज़ाम जो हुआ था वो हमारा नवंबर में हुआ था 2020 के, यानी कि पिछले एक साल। और उस समय पर जो हमारे पास रिज़ल्ट जो हमारे पास आया था, तो आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। तो UGC NET में टोटल जो number of people who registered they are eight lakh and sixty thousand, right? लेकिन जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो अपीयर करते हैं दैट्स five lakh twenty six thousand के आसपास है, राइट? लेकिन यहाँ पर अपनी कैलकुलेशंस के लिए मैंने यहाँ पर रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स के ऊपर डिपेंड किया है, उनको मैंने यहाँ पर लिखा है as compare to appeared, correct? क्योंकि जस्ट लाइक uh, वो मेरे लिए थोड़ा सा ईजी रहेगा समझाने के लिए भी, तो मेरा एक रीज़न है, राइट? तो आप यहाँ पर चेक करते हो, जब हम असिस्टेंट प्रोफेसर की बात करते हैं तो असिस्टेंट प्रोफेसर को क्लियर करना is much easier as compare to JRF. तो जेआरएफ के अंदर हमारे पास जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जिन्होंने जेआरएफ क्लियर किया है that is six thousand one hundred seventy one out of eight lakh sixty thousand, correct? तो अगर इसको कैलकुलेशंस के हिसाब से अगर रफली अगर हमको देखा जाए तो आप कैलकुलेशंस यहाँ पर देख सकते हो कि हमारे पास सिक्स थाउजेंड पीपल ने जेआरएफ को क्लियर किया था, इवन दो वो किसी लेवल के भी हो सकते हैं, चाहे वो गेट के मतलब चाहे वो कंप्यूटर साइंस के भी हो सकते हैं, कुछ ऐसे हो सकते हैं जो बायो से है, कुछ अलग अलग ब्रांचेस है, जैसे हमारे पास फिजिक्स है एंड सो ऑन। लेकिन मैं यहाँ पर ओवरऑल की बात कर रहा हूँ, तो ओवरऑल अगर आप चेक करा जाएंगे तो हमारे पास for simple calculations you can say कि अगर हमारे पास वन थाउजेंड पीपल है जो कि UGC NET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो वन थाउजेंड में से only seven will clear J R F clearly, right, वो क्लियर करेंगे। लेकिन जो असिस्टेंट प्रोफेसर है वो कंपेरेटिवली मच ईजियर है as compare to J R F, तो हमारे पास फोर पॉइंट सेवन परसेंटेज है। लेकिन अगर इसको अगर सिर्फ ये देखा जाए कि असिस्टेंट प्रोफेसर की कैलकुलेशन है, उसी तरीके से आप गेट के लिए भी आप कंपेयर कर सकते हैं उसके हिसाब से ही, राइट। तो थोड़ा सा हम पहले कैलकुलेशंस देख लेते हैं सभी के बारे में, फिर हम डिस्कस करते हैं कि ये डिफिकल्ट है कि नहीं है, राइट। तो समहाउ यू अंडरस्टूड कि जे आर एफ जो है seven out of ten people will be able to clear J R F easily, correct. But if you check about GATE, तो गेट के अंदर uh, जो number of people who just clear, I mean you can say who can who qualify GATE, it is seventeen to eighteen percent, which is much much better. तो अगर हम पीछे से आप देखेंगे तो गेट को, गेट में क्या होता है कि आपको सिर्फ मोस्टली कंप्यूटर साइंस में सिर्फ ट्वेंटी फाइव मार्क्स ही आपको लेने होते हैं, राइट। बट अगेन ऐसा है कि यहाँ पर भी हमारे पास उसको uh, सिर्फ क्लैरिफाई uh, करना, क्वालिफाई करना इज़ नॉट ईजियर, मतलब इतना, मतलब it's not a big thing, correct. लेकिन जो एग्ज़ाम है, मतलब जो uh, आप आगे अगर आप एम टेक के लिए एडमिशन्स लेते हैं तो उस केस के लिए आपको टॉप वन थाउजेंड रैंक्स के अंदर आपको होना है, करेक्ट। तो which is रफली much easier, right. But still you can see, तो यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि जो असिस्टेंट प्रोफेसर है वो seven point four point seven percentage है जो असिस्टेंट प्रोफेसर क्लियर करेंगे। बट उसी तरीके से जो गेट है, गेट वो सेवनटीन से लेकर एटीन परसेंट तक पेपर क्वालिफाई करते हैं, correct. In the same way जब हम आई आई टी जे ई की बात करते हैं, आई आई टी जे ई जिसके अंदर हमारे पास एडवांस आता है, एडवांस से पहले हमारे पास मेंस होता है, तो रफली हमारे पास हर साल लगभग twenty five people apply for JEE, but उसमें से सिर्फ आई आई टीज़ के अंदर सिर्फ सिक्सटीन थाउजेंड ही एडवांस, मतलब सिक्सटीन थाउजेंड लोग ही एडमिशन्स ले पाते हैं, करेक्ट। तो यानी कि अगर आप देखा जाए तो अगेन सेम हमारे पास वही यहाँ पर कैलकुलेशंस है कि अगर आप seven out of ten, seven out of one thousand people will be able to get admissions in I I T. So रफली यू कैन सी कि जिस तरह से जेई है उसी तरीके से नेट भी उतना ही डिफ़िकल्ट एग्ज़ाम हो जाता है, okay. Now in the same way अगर आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं about unreserved and reserved categories, तो टोटल आपने चेक करा होगा कि अनरिजर्व पीपल में सिक्सटी टू पीपल ने लास्ट ईयर उन्होंने क्लियर किया था जे आर एफ के लिए, लेकिन जो रिजर्व कैटेगरी है वहाँ पर 101 ने किया था। तो सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर साइंस की अगर हम बात करेंगे तो अगर आप कंप्यूटर साइंस से अगर आप जे आर एफ के लिए अप्लाई करेंगे, यानी कि अगर आप जे आर एफ क्लियर करेंगे तो उसके ओनली चांसेस आपके पास है 3.3%, I mean out of 1000 only 3 to 4 people will be able to clear JRF. So रफली you can see it's so difficult, ये कितना डिफिकल्ट यहाँ पर हो जाता है। लेकिन अगर आप ये चेक करोगे इंडिया का जो सबसे डिफिकल्ट एग्जाम है वो है यूपीएससी, करेक्ट। सभी को पता है कि यूपीएससी बहुत डिफिकल्ट है। अगर शॉर्ट लिस्टेड की बात करेंगे तो शॉर्ट लिस्टेड के केस में only 2.5 people will be able to clear UPSC out of 1000, correct. तो रफली, रफली मैं ये कह सकता हूँ कि UGC NET computer science के अंदर, अ, जो गेट है is a much much easier, uh, to get admissions in IITs, right, as compare to UGC NET. Even though काफ़ी बच्चे ऐसा बोलते हैं कि सर UGC NET जो है उसके क्वेश्चंस ईजी आते हैं, और, uh, इवन दो देखो आपको पता है कि सिलेबस भी तो उतना लेंदी है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। UGC NET का जो सिलेबस है बहुत लेंदी है, तो इसी वजह से वो चीज़ें बहुत चेंजेस हो जाती, चीज़ें बहुत चेंजेस हो जाती सिर्फ इस रीज़न से, करेक्ट। तो मैं कह सकता हूँ कि अगर आप पीएचडी के लिए ज्वाइन कर रहे हैं या फिर आप एमटेक के लिए ज्वाइन कर रहे हैं तो GATE is a much easier option as compare to UGC NET. Exam easy आते होंगे, क्वेश्चंस ईजी आते होंगे, लेकिन एग्ज़ाम उतना ही डिफिकल्ट हो जाता है। Okay, so I hope you understood this thing. Okay, so I hope अब आपको थोड़ी क्लैरिटी आपको मिला होगा कि UGC NET is a much is a very very difficult exam, uh, as compare to GATE. तो जो बच्चे सिर्फ, uh, uh, क्लियर करते हैं, uh, UGC NET के लिए तो सबसे ईजियर बेटर रहता है कि आप एमटेक करें या फिर आप पीएचडी करें, तो सबसे बेटर ऑप्शन उनको मिल जाता है गेट की हेल्प से। तो, uh, it's a good option, right. But again अगर आपको प्रिपेयर करना चाहते हैं UGC NET के लिए, आप हमारे कोर्सेज़ को बाय कर सकते हैं। हमारे जो डिटेल्स हैं हमारे इस वेबसाइट पे नंबर है, सब इंक्लूडेड है यहाँ पर। आप हमारी टीम को कॉल कर सकते हैं और अपने एग्ज़ाम को प्रिपेयर करने के लिए सारे कोर्सेज़ हमारे पास अवेलेबल हैं, आप हमें कॉल कर सकते हैं इसी नंबर पे। Okay, thank you so much and love you all.